तो welcome है आप सभी का मॉर्निंग के इस फ्रेश कमाल एपिसोड के अंदर। बात करेंगे cryptocurrency मार्केट की और shiba inu की, लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning. I hope आप सब अच्छे होंगे। और अब अगर आप देखेंगे आज क्रिप्टो मार्केट को, आज ट्यूसडे है और आज जो क्रिप्टो मार्केट चल रहा है अगर आप देखेंगे 2.14 ट्रिलियन डॉलर का हो गया है। तो ग्लोबली जो क्रिप्टो मार्केट है वो बढ़ता ही जा रहा है और ये एक बहुत अच्छा इंडिकेशन है, बहुत पॉजिटिव साइन कहूँगा मैं। पूरा क्रिप्टो मार्केट 2 ट्रिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुका है, दो दिन के अंदर ही 2.14 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। यही एक रीज़न है, आप देखोगे क्रिप्टो मार्केट कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। 1.5% पिछले 24 घंटे का अगर आप देखेंगे क्रिप्टो मार्केट ग्लोबली पूरा ऊपर ग्रीन में चल रहा है। बिटकॉइन की अगर हम बात करें 47,566 पे करंटली जो है प्राइस चल रहे हैं 1.3% के साथ। कल रात को बिटकॉइन ने 48 का जो लेवल है वो हमको दिखा दिया था और हमने टेलीग्राम पे भी अपडेट दिया था। टेलीग्राम पे अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर कर लें। कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट रहता है तो वो आपको वहाँ पे भी मिल जाता है, ठीक है। तो 48,000 डॉलर का लेवल बिटकॉइन ने हमको कल रात को दिखा दिया था। अगर हम बिटकॉइन का हाई लो देखें, बिटकॉइन का चार्ट एक बार देखें, क्योंकि बिटकॉइन के अंदर जैसे जैसे मूवमेंट आएगा वैसे वैसे सारी करेंसीज आपको पता है, इसलिए हम बिटकॉइन की बात ज़रूर करते हैं और बिटकॉइन की बात करना ज़रूरी भी है। 48,000 का लेवल हमको देखा देखने को मिल गया था कल रात को ही। अगर आप देखेंगे थोड़ा सा नीचे है फिर से, और यहाँ पे 47,500 पे चल रहा है और करंटली 46,788 का लो भी है बिटकॉइन का 24 आवर का, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है शायद आपको अगर आप देखें मार्च के अभी दो दिन रहते हैं और मार्च में ही आपको बिटकॉइन 50,000 डॉलर का लेवल भी दिखा सकता है। जिस तरह से मार्केट परफॉर्म कर रही है, जिस तरह से बिटकॉइन बुलिश है, पूरी क्रिप्टो मार्केट बुलिश है, बिटकॉइन के इंडिकेटर्स अगर आप देखेंगे काफ़ी बुलिश हैं इस टाइम पे। एक सिनेरियो है ये भी है कि 30 और 31 मार्च लास्ट डे है, फर्स्ट ऑफ अप्रैल से 30% टैक्स लगने वाला है, तो शायद विड्रॉवल्स भी कल और परसों में काफ़ी ज़्यादा हों, उससे थोड़ा सा इम्पेक्ट पड़ जाए मार्केट पे, ठीक है। एक सिनेरियो आप वो भी लेके चल सकते हैं, लेकिन ओवरऑल अप्रैल जब स्टार्ट होगा तो फिर आपको बिटकॉइन के लेवल 50,000 डॉलर पे उससे ऊपर भी जाते हुए दिख सकते हैं, क्योंकि अप्रैल के अंदर सिक्स टू नाइन अप्रैल, जी हाँ सिक्स टू नाइन अप्रैल बिटकॉइन का ही इवेंट है। बिटकॉइन के ऊपर बात होने वाली है और जितने बड़े बड़े बिटकॉइन लवर्स हैं, बड़ी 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 कंपनीज के पास बिटकॉइन की होल्डिंग्स हैं, वो बात करने वाली। जब भी ऐसे इवेंट हुए हैं हिस्ट्री में और कहीं ना कहीं क्रिप्टो मार्केट के अंदर ग्रीनरी आई है, और हमने हर इवेंट के बारे में बात की है। सिक्सटीन सेवनटीन मार्च से क्रिप्टो एक्सपो स्टार्ट हुआ था, उस इवेंट के बाद क्रिप्टो मार्केट ग्रीन में आना स्टार्ट हो गया जैसा कि हमने कहा था, और बिल्कुल वैसा ही आप देखो एक्सपेक्टेशन बिल्कुल मार्केट के वैसे चल रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम ओवरव्यू में देखें बिटकॉइन का चार्ट, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे बिटकॉइन का चार्ट किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, 48,000 का ये ये हाई बना के बिटकॉइन थोड़ा सा यहाँ पे नीचे है। और आप देखेंगे 46 पे भी गया था, 47 से 46 पे, क्योंकि कल जो ट्रेड कर रहा था 46 47 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था। सीधा बिटकॉइन ने हाई बनाया 48 का और 48 से नीचे है। फिर से अभी जो करंटली प्राइस चल रहे हैं 47,600 पे चल रहे हैं। इसके साथ साथ इथीरियम के अंदर भी काफ़ी अच्छी ग्रीनरी आई है। अगर आप इथीरियम को देखेंगे काफ़ी अच्छा नंबर हमको इथीरियम ने भी दिखाया और इथीरियम भी काफ़ी अच्छा नंबर दिखाने वाला है। आप चार हज़ार डॉलर लेके चल सकते हैं जब बिटकॉइन 50, 52, 53, 55 इस लेवल पे बिटकॉइन पहुंचेगा तो डेफिनेटली इथीरियम आपको चार हज़ार डॉलर भी क्रॉस करता हुआ दिखेगा। अगर अभी आप देखेंगे 3388 है ना, मतलब 3388, मतलब 3400 पे बिट इथीरियम जो है पहुंचने की तैयारी कर रहा है। और वहीं अगर आप देखेंगे यहाँ पे बाकी कॉइन्स का हाल तो काफ़ी अच्छे नंबर पहुँच चुके हैं। 435 पे Binance कॉइन पहुँच चुका है, काफ़ी अच्छा नंबर है। इसके अलावा हम XRP की बात करें वो भी आप देखेंगे ग्रीन में चल रहा है। और इनके मार्केट कैप भी देखेंगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुके हैं सभी के मार्केट कैप्स। टेरा 10% ऊपर गई है, अगर आप देखेंगे 10%, और टेरा के जो प्राइस चल रहे हैं वो 105 डॉलर पे आ चुके हैं। फिर से 90 डॉलर के राउंड चल रही थी टेरा, फिर से 105 पे आ गई है। और हाई भी बनाया था टेरा ने कुछ दिन पहले ही, अगर आपको पता हो तो 110 पे ही आप देखो सोलाना भी आ गया। तीनों 100 डॉलर क्रॉस करती हुई दिखेंगी, मैंने आपसे कहा था। और एवलांच भी आपको 100 डॉलर प्लस जाती हुई दिखेगी। तीनों आती हुई दिख गई हैं, है ना, दो तो पहुंच गई हैं लेकिन तीसरी भी आती हुई दिख जाएगी आपको। और पोलका डॉट भी अगर आप देखेंगे, पोलका डॉट भी काफ़ी अच्छा पोटेंशियल रखती है। 11 नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency polka dot. Doge coin को देखेंगे 12 नंबर पे डॉज कॉइन के अंदर काफ़ी अच्छा स्पाइक आया है। 19.25 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है डॉज कॉइन का, ठीक है। shiba inu का मार्केट कैप देखेंगे तो 14.96 बिलियन डॉलर का है। कल shiba inu का मार्केट कैप रात को 15.59 बिलियन डॉलर पहुंच गया था, ठीक है। और हमने टेलीग्राम पे भी अपडेट दिया था, तो अभी फिर से थोड़ा सा कम हुआ है। और अभी भी अभी भी जो ये नंबर आप देख रहे हो shiba inu के मार्केट कैप का, ये मार्केट कैप बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज को पीछे छोड़ता है। बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज के मार्केट कैप भी shiba inu के इस वाले मार्केट कैप से अभी नीचे हैं, ठीक है। और अभी shiba inu लो लेवल पे, और जब हाई लेवल पे shiba inu जाएगा तो shiba inu का मार्केट कैप कितना ज़्यादा होगा और कितनी बड़ी बड़ी कंपनीज जो अभी ऊपर है वो भी नीचे आने वाली हैं। तो shiba inu अभी बहुत सारी कंपनीज को पीछे छोड़ने वाला है। तो shiba inu का अगर हम देखें यहाँ पे प्राइस चार्ट और shiba inu क्या सीरीज़ दिखा रहा है। कल shiba inu अगर आप देखें 18% का इंक्रीज़ कल रात तक shiba inu में आ गया था, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आ रहा था। लेकिन अभी फिर से थोड़ी सी नमी आई है shiba inu में, लेकिन टेंशन वाली बात नहीं है। सीरीज़ अगर आप देखेंगे 27 की सीरीज़ आ गई है, कल 28 पे भी पहुंच गया था, 29 पे भी पहुंच गया था अगर आप हाई देखेंगे, ठीक है, जिसका अपडेट हमने टेलीग्राम पे भी किया था।
तो बिल्कुल काफ़ी अच्छी सीरीज़ आ गई है shiba inu. तो अगर आप देखेंगे 27, 26 पे चल रहा है shiba inu का प्राइस करेंटली, जो कि काफ़ी अच्छा नंबर है, जो हम सीरीज 25, 24, 23 की सीरीज़ देख रहे हैं काफ़ी टाइम से। और 3% अभी भी ग्रीन में चल रहा है। 18% तक रात को मैं पहुंच गया था ऊपर। 29 का हाई है, 26 का लो है और 16,80,000 लोगों ने वॉच लिस्ट में ऐड कर लिया shiba inu को। अगर चार्ट देखें वन डे का तो देख सकते, तो जितना shiba inu में पंप आया था, अगर आप देखें shiba inu में एकदम से जो है इंक्रीज आया 18% का। ये बुर्ज खलीफा बनाया shiba inu ने 18% का, और यहाँ पे ट्रेड किया काफ़ी टाइम तक और अभी फिर वो उसी लेवल पे आता हुआ दिख रहा है। आप देखेंगे उसी लेवल पे आया फिर से। तो ये कुछ चार्ट रहा है shiba inu का। अगर ट्रेडिंग वॉल्यूम देखें shiba inu की, वो कितने परसेंट चल रही है, और रात को तो काफ़ी अच्छी हो रही थी, अभी भी आप देखेंगे तो यहाँ पे 264% जो कि काफ़ी अच्छा नंबर है। अगर आप देखेंगे 264% ट्रेडिंग इस टाइम पे हो रही है। ये कुछ करंट सिचुएशन आज है क्रिप्टो मार्केट और shiba inu की। तो सबसे पहले इस वीडियो में बात करेंगे रॉबिन हुड की। रॉबिन हुड का अगर आप यहाँ पे अपडेट देखेंगे, Robinhood market cap dips while Shiba Inu shib sees an increase. Shiba Inu में जब भी इंक्रीज आया, और रॉबिन हुड का मार्केट कैप वैसे भी आपको पता है shiba inu ने पीछे छोड़ रखा है, टेन बिलियन डॉलर के अराउंड रॉबिन हुड का मार्केट कैप है। और ये वही रॉबिन हुड है जिसने अभी तक shiba inu को लिस्ट नहीं किया है। आज आपसे एक क्वेश्चन है कि क्या कभी रॉबिन हुड लिस्ट करेगा shiba inu को? करेगा तो कब करेगा, या करेगा ही नहीं? क्योंकि अब बहुत सारे लोग उम्मीद छोड़ चुके हैं और बहुत सारे लोग अभी भी रॉबिन हुड से उनको लगता है कि जो है रॉबिन हुड लिस्ट करेगा। लेकिन अगर इस बार बुल मार्केट स्टार्ट होता है, बुल मार्केट इस बार shiba inu की रैली आती है, अगर उस टाइम पे या उसके बाद भी रॉबिन हुड ने लिस्ट नहीं किया तो फिर आप रॉबिन हुड को भूल जाइए, ठीक है। ऑलरेडी shiba inu सौ, सौ, सौ से ज़्यादा एक्सचेंजेस पे जो है लिस्ट है, और एक रॉबिन हुड अगर लिस्ट नहीं कर रहा है या नहीं करेगा तो कोई ज़्यादा फ़र्क shiba inu पे नहीं पड़ने वाला है। और आपको क्या लगता है रॉबिन हुड लिस्ट करेगा shiba inu को या नहीं करेगा? आप अपना व्यू ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। तो shiba inu के ऑफिशियल Twitter पेज से एक ट्वीट आया है और इस ट्वीट के अंदर क्या है थोड़ा देख लेते हैं। शिबा आर्मी के लिए ये ट्वीट है और अगर आप देखेंगे, see the world is full of things more powerful than us, but if you know how to catch a ride you can go places, stay tuned for March thirteen. Thirteenth March का यहाँ पे एक डेट दी हुई है और हो सकता है 13 मार्च को यहाँ पे कुछ बड़ा अनाउंस किया जाए shiba inu की तरफ से। और फाइनली जिस तरह से मार्केट मूवमेंट ले रहा है तो 30 मार्च को कुछ बड़ा हो सकता है shiba inu की तरफ से, जिस तरह से ये डेट आई है और जिस जिस तरह से ये ट्वीट है। क्योंकि अगर कोई डेट आती है, कोई ट्वीट के अंदर इंडिकेशन मिलता है shiba inu की तरफ से, तो फिर कुछ बड़ा ही होता है उस डेट को। और यहाँ पे अब 30 मार्च के लिए तैयार रही है, जो भी अपडेट आएगा shiba inu की तरफ से हम आपको ज़रूर करेंगे।
और कल ही 30 मार्च है, 30 मार्च, और कल कुछ बड़ा shiba inu की तरफ से अनाउंस किया जा सकता है और इसका इम्पैक्ट भी शिबा पे पड़ सकता है, क्योंकि इस टाइम पे काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आ रहा है shiba inu के अंदर और ये सही टाइम है shiba inu की ऐसी अपडेट्स लेके आने का। तो देखते हैं इस बार क्या कुछ आता है थर्टीन थर्टी मार्च को। तो ये आपने आपको पता ही है shiba inu 18% कल रात को रैली दिखाई shiba inu ने। जैसे ही बिटकॉइन 48 के लेवल पे पहुंचा, shiba inu के अंदर भी बहुत अच्छी रैली हमको देखने को मिली और जिसका अपडेट हमने आपको ऑलरेडी किया था। तो रेन एक्सचेंज पे हम लिस्टिंग की बात कर रहे हैं shiba inu की, वो कभी भी हो सकती है। जिस तरह से रेन के ट्वीट आ रहे हैं, if you have been holding SHIB, तो अगर आप देखेंगे पहले भी ट्वीट आए हैं और इंडिकेशंस मिल चुके हैं, तो रेन पे जो है कि रेन के प्लेटफॉर्म पे कभी भी shiba inu लिस्ट हो सकता है। इसके अलावा बिट स्टैम्प की लिस्टिंग भी है, लेकिन बिट बिट स्टैम्प की तरफ से अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है कि बिट स्टैम्प कब लिस्ट करेगा, और देखते हैं कब लिस्ट होती है बिट स्टैम्प के ऊपर, लेकिन रेन के ऊपर जल्दी अब लिस्ट हो सकता है shiba inu. तो अभी हम बात कर रहे थे shiba inu की बिट स्टैम्प की लिस्टिंग और रेन एक्सचेंज के ऊपर लिस्टिंग। इसके अलावा भी एक लिस्टिंग यहाँ पे shiba inu की हो चुकी है, new SHIB listing at Net Coins. तो नेट कॉइन्स क्या है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे, we are happy to announce the addition of five new coins on the Net Coins और स्टार्टिंग टुडे। तो नेट कॉइन्स के बारे में पहले जान लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये कुछ an effortless way way for Canadians to buy and sell. Canadians मतलब कनाडा की कोई एक्सचेंज है, और Canadians to buy sell crypto और trade a wide variety of cryptocurrency safely and securely on the Net Coins app. तो नेट कॉइन्स के ऊपर पांच कॉइन ऐड किए इन्होंने, और अगर आप ये पांच कॉइन देखेंगे यहाँ पे, और ये पांच कॉइन अगर आप देखें तो इसके अंदर डॉज कॉइन भी है, shiba inu भी है, डॉज कॉइन भी है, डिसेंट्रलैंड माना भी है, फैंटम भी है और पॉलीगन मैटिक। सारे ही कॉइन्स अगर आप देखेंगे टॉप 50 के अंदर आने वाले कॉइन्स हैं। अगर आप देखेंगे Polygon Matic, Doge coin, Shiba Inu top 20 में आते हैं और डिसेंट्रलैंड और फैंटम टॉप 50 में। तो ये एक नई लिस्टिंग होती हुई shiba inu की नेट कॉइन्स के ऊपर। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे Shytoshi Kusama explains three ways that could increase Shiba Inu price. Shytoshi Kusama Shiba Inu के डेवलपर हैं, लीड डेवलपर हैं, और यहाँ पे उन्होंने कुछ थ्री वेज मतलब तीन तरीके ऐसे बताए हैं जिससे shiba inu का प्राइस इंक्रीज हो सकता है। तो जान लेते हैं ये थ्री वेज कौन से हैं, और जानना ज़रूरी भी है कि किस तरह shiba inu का प्राइस इंक्रीज होगा। तो कौन से हैं वो तीन तरीके जिससे आप देखेंगे यहाँ पे shiba inu का जो प्राइस है वो इंक्रीज हो सकता है। Shiba Inu needs a massive long term burns. तो बर्निंग एक सबसे बड़ा वे है, एक बड़ा तरीका है जिसके बारे में हम हम ऑलरेडी डिस्कस करते हैं, काफ़ी टाइम से डिस्कस करते आ रहे हैं। और shiba inu की बर और सबसे पहला और सबसे बड़ा वे यही है बर्निंग का, और जो बर्निंग अपडेट भी हम आपको डेली अपडेट करते रहते हैं। इसके अलावा सेकंड वे अगर हम यहाँ पे जाने, सेकंड वे के अंदर क्या है, increase in holders utilising SHIB. तो अगर आप देखेंगे Shytoshi suggested that When the large number of holders start utilizing Shiba Inu tokens in exchange for goods, इस its price could gradually shoot up. तो यहाँ पे होल्डर्स का इंक्रीज होना भी, utilizing increase in holders utilizing SHIB, तो होल्डर्स का इंक्रीज होना यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। It's its price could gradually shoot up और several business have announced accepting SHIB as a payment on their platform. तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और जिस तरह से हम आपको यही सब मेजर अपडेट्स देते हैं और यही सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। shiba inu की बर्निंग जो shiba inu को आगे लेके जा सकती है, shiba inu की पेमेंट एक्सेप्ट होना जो बाकी बहुत सारी जगह एक्सेप्ट होती है। और shiba inu को अगर आप देखेंगे तो दो तरीके आपने जान लिए, ये दो तरीके बेहद ज़रूरी हैं। बर्निंग तो ज़रूरी है ही साथ के साथ, और shiba inu के होल्डर्स यूटिलाइजिंग, मतलब अगर यूटिलिटी पे फोकस shiba inu का, यूज़ केसेस पे फोकस है, और इसके साथ साथ जो shiba inu के बड़े बिजनेस एक्सेप्ट कर रहे हैं shiba inu को। और अगर आप देखेंगे रिसेंटली एक एम्बुलेंस सर्विस है टर्की के अंदर, announce they are accepting SHIB and a doctor in Venezuela said he is accepting the token for an online in person consultation. तो वेनेजुएला के अंदर एक डॉक्टर हैं, एम्बुलेंस कंपनी है, ये भी यहाँ पे shiba inu की पेमेंट एक्सेप्ट कर रहे हैं। बहुत बड़े डिसीजंस अगर आप देखें तो। तीसरा सबसे बड़ा जो तरीका बताया सातोशी कुसामा ने, an increase in brand recognition, है ना। तो ब्रांड रिकग्निशन भी बहुत ज़रूरी है, letting the common person know about know what Shiba Inu is. तो अगर आप देखें कॉमन पर्सन मतलब हर एक बंदे को, हर एक इंसान को पता चलना चाहिए shiba inu के बारे में, और what it stand for is also the key to its price rise. तो अगर अब आपने हमारे सब वीडियोस देखे हैं तो मैं एक ही बात करता हूँ shiba inu को लेके, वो है कि shiba inu के जो भी आप कोलैबोरेशन देखते हो, जॉन रिचमंड के साथ हुआ, वैली को अनाउंस किया, रियल वर्ल्ड में कनेक्ट होना चाहता है shiba inu. रियल वर्ल्ड में ये जो चीज़ें कर रहा है इसकी वजह से लोग shiba inu को जानना जानेंगे, समझेंगे, और ये एक बहुत ज़रूरी स्टेप है। यही तीन तरीके shiba inu आगे लेके चल रहा है और इन्हीं तीन तरीकों से शिबा का प्राइस इंक्रीज होगा। उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, लेकिन सातोशी कुसामा ने भी ये चीज़ क्लियर कर दिया है। ये तीन सबसे बड़े तरीके हैं जिसकी वजह से shiba inu का प्राइस इंक्रीज होने वाला है फ्यूचर में। और आपको क्या लगता है, तीनों ये जो वे बताए हैं सातोशी कुसामा ने, क्या ये इनफ है या इनके अलावा आपके पास कोई और सजेशन है तो आप ज़रूर बताइएगा, जिससे shiba inu का जो प्राइस है इंक्रीज़ हो, कुछ ऐसा जो है डेवलपर्स को और करना चाहिए। तो मुझे लगता है हर चीज़, हर पॉसिबल चीज़ डेवलपर कर रहे हैं कि shiba inu को आगे लेके जाया जाए।
तो जिस तरह से हम काफ़ी टाइम से बात कर रहे हैं shiba inu की लैंड खरीदने के लिए बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने लीश लेके रखा हुआ है कि shiba inu की मेटावर्स की लैंड जैसे ही रिलीज़ होगी वो लैंड्स को खरीद लेंगे। क्योंकि अगर आप देखें जो भी shiba inu लेके आया, पहले एनएफटी लेके आया था, बहुत ही चुटकियों में एनएफटी से सोल्ड आउट हो गए थे और यहाँ पे लैंड का भी वेट किया जा रहा है। ये जो 30 मार्च का जो अपडेट दिया है shiba inu के ऑफिशियल Twitter पेज से, तो यहाँ पे कोई नेम अनाउंस कर सकते हैं या तो ये मेटावर्स का या फिर लैंड्स कोई रिलीज़ कर सकते हैं। 30 मार्च को कुछ बड़ा हो सकता है, जो भी अपडेट आएगा टेलीग्राम पे भी मिलेगा, यहाँ भी मिलेगा, तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में Twitter का भी लिंक है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना ताकि जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स रहते हैं वो आपके फ़ोन तक पहुंचते रहें। तो ये यहाँ पे एक पोल है बिटकॉइनिस्ट की तरफ से, बिटकॉइनिस्ट डॉट कॉम की तरफ से, what's your favourite alt crypto. यहाँ पे कुछ चार ऑप्शंस भी दिए हुए हैं, कार्डानो है, एक्सआरपी और डॉज कॉइन एंड shiba inu. तो देखते हैं किसको सबसे ज़्यादा वोट्स मिले हैं। तो हम यहाँ पे शिबा पे क्लिक करके देख लेते हैं और अगर हम शिबा पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं, आप देखिए सबसे ज़्यादा वोट जो है शिबा को मिले हैं। और shiba inu जिस भी पोल में रहता है shiba inu को सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं। तो 79% अकेला shiba inu. अगर आप देखेंगे कार्डानो भी कहीं ना कहीं इलेवन परसेंट है, एक्सआरपी सेवन परसेंट है, डॉज कॉइन थ्री परसेंट है और shiba inu 79%। तो आ गए shiba inu के इंडियन रुपीस के चार्ट के ऊपर। 21 की सीरीज़ फाइनली आ चुकी है और अगर आप देखेंगे वन डे का 23 तक हो के आया shiba inu, जो एकदम से 18% का इंक्रीज कल रात को आया था, 23 तक चला और वहाँ वहाँ से shiba inu फिर नीचे आया। तो ये कुछ प्राइस एक्शन शिबा के चल रहे हैं, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आ रहा है, काफ़ी बड़ी अपडेट्स आ रही हैं। 30 मार्च को कुछ बड़ा हो सकता है, कल का दिन कुछ बड़ा हो सकता है, न्यू लिस्टिंग हुई है। इसके अलावा थ्री वेज बताए हैं प्राइस इंक्रीज होने के लिए और वो तीनों वेज पे काम हो रहा है। तो ये कुछ चीज़ें थी shiba inu को लेके। I hope इस वीडियो में आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। किसी भी क्रिप्टो या shiba inu में इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद से रिसर्च कर लें, आप डबल श्योर हो जाएं, आपकी डबल श्योरिटी बेहद ज़रूरी है और तभी आप इन्वेस्ट करें। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।